नमस्कार। तो आज हम agniveer भर्ती परीक्षा में आगे बढ़ते हुए हमारा नेक्स्ट टॉपिक लेंगे, तत्व यौगिक और मिश्रण। मेन हमें ये देखना है और उसकी भौतिक और रासायनिक परिवर्तन उसके अंदर। तो तत्व यौगिक मिश्रण, भौतिक और रासायनिक परिवर्तन, हेडिंग लगाएं आप लोग। हमें element क्या होता है, तत्व क्या होता है, यौगिक क्या होता है, मिश्रण, ये सारी डिटेलिंग इस टॉपिक के अंदर हमें देखनी है। तो प्रीवियस हम लोग एसिड बेस सॉल्ट, अम्ल क्षार लवण, ये पढ़ चुके हैं और उसके बाद हमने कार्बन और उसके यौगिक वो पूरा टॉपिक कर लिया था। तो हेडिंग लगाएं आप लोग, बढ़ते हैं। तो देखिए भाई क्या होता है तत्व यौगिक मिश्रण। उससे पहले हमें एक टर्म्स समझनी होगी कि यहाँ लिखा हुआ है द्रव्य पदार्थ। ये क्या होते हैं द्रव्य, इसको इंग्लिश में हम बोलते हैं मैटर। द्रव नहीं बोल रहा हूं मैं, द्रव्य। द्रव अलग है, वो इसी का पार्ट होता है। तो हमें पहले देखना होगा कि द्रव्य या पदार्थ क्या होता है, मैटर क्या होता है। हेडिंग लगा लें आप लोग, तत्व यौगिक मिश्रण, भौतिक एवं रासायनिक परिवर्तन। <coughs> तो देखिए भाई पदार्थ या द्रव्य क्या होता है। ब्रह्मांड में वह सामग्री जिसके पास द्रव्यमान हो, सबसे इंपॉर्टेंट बात। दूसरा, जो स्थान घेरता हो द्रव्य कहलाता है। हम द्रव्य नहीं, द्रव नहीं बोल रहे हैं, द्रव्य। एक तो होता है लिक्विड द्रव, यह है द्रव्य पदार्थ या मैटर। तो क्या होता है पदार्थ या द्रव्य? ब्रह्मांड में वह सामग्री जिसके पास द्रव्यमान हो, जो अपना द्रव्यमान रखता हो तथा जो स्थान घेरता हो। जैसे आप में ये बोर्ड या मैं जैसे खड़ा हूं, ये सब क्या है, मैं जैसे मैं खड़ा हूं तो ये मैं स्थान घेर रहा हूं, ये सब क्या आ जाएगा, द्रव्य आ जाएगा। हम सब इस कैटेगरी में आ गए। जो स्थान घेरता है, जिसका पर्टिकुलर कोई द्रव्यमान हो, वो द्रव्य है। जैसे स्क्रीन लग रही, इसने भी अपना एक स्थान घेरा हुआ है, इसका द्रव्यमान है, ये सब क्या है, द्रव्य। वास्तव में ब्रह्मांड का निर्माण द्रव्य और ऊर्जा से हुआ है। अतः ब्रह्मांड में सभी कुछ ऊर्जा नहीं है, द्रव्य है। ठीक है, इसके कुछ प्रॉपर्टीज देखेंगे। द्रव्य कणों से मिलकर बना होता है जिनका आकार अत्यंत छोटा होता है। द्रव्य के कणों के बीच रिक्त स्थान होता है। द्रव्य के कण निरंतर गतिशील व एक दूसरे को क्या करते हैं, अट्रैक्ट या आकर्षित करते हैं। ठीक है, इसको नोट करें पहले स्लाइड को, आगे बढ़ते हैं। अब द्रव्य की अवस्थाएं हमें देखने हैं, state of matter, state of matters, द्रव्य की अवस्थाएं हमें देखनी है। तो जनरली हम क्या जानते हैं, द्रव की तीन अवस्थाएं होती है। कौन कौन सी? सॉलिड, लिक्विड और गैस। ठोस, द्रव और गैस। सबसे पहले हम देखेंगे सॉलिड स्टेट या ठोस अवस्था क्या होती है।
द्रव्य की वह अवस्था जिसमें उसका आकार व आयतन निश्चित हो। ध्यान रखने वाली बात क्या है, उसका आकार भी निश्चित हो और आयतन भी निश्चित हो। जैसे कोई कुर्सी, मेज, पत्थर इत्यादि। जैसे कुर्सी रखी है, कोई मेज है, टेबल है, जिसका आकार भी फिक्स है और आयतन भी फिक्स है, वो सब क्या हो जाएंगी आपकी ठोस अवस्था। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं द्रव अवस्था क्या होती है। सॉरी, इसके ठोस अवस्था के पहले गुण देख लेते हैं। ठोस जो होते हैं पदार्थ का आकार व आयतन निश्चित होता है। ठोस अवस्था में द्रव्य के कण आपस में निकट होते हैं, बहुत, जिनमें गैप नहीं होता है बहुत ज्यादा, अतः इनका घनत्व बहुत अधिक होता है। ठोस में पाए जाने वाले कणों के मध्य उच्च अंतराणुक आकर्षण बल पाया जाता है, तभी तो उसके कण आपस में बहुत ज्यादा नजदीक होते हैं, जिसके पास पास उपस्थित रहते हैं। पदार्थ की ठोस अवस्था में कणों में विसरण बहुत कम होता है। प्रबल अंतर आणविक बलों के कारण ठोस असंपीड्य, कठोर, उच्च घनत्व, उच्च गलनांक वाले होते हैं। ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, नोट करें। इनका गलनांक भी उच्च होता है और घनत्व भी उच्च होता है, कठोर होते हैं ये। ठीक है, नेक्स्ट, उसके बाद देखेंगे हम ठोसों का वर्गीकरण। अब ठोस जो होती है सॉलिड स्टेट, उसको भी कई भागों में डिवाइड किया है। क्या क्लासिफिकेशन है, दो भाग, क्रिस्टलीय ठोस और अक्रिस्टलीय ठोस। अब क्रिस्टलीय क्या होते हैं, इनमें उपस्थित अवयव कणों के क्रम सुव्यवस्थित होते हैं। जो भी कण हैं वो आपस में एक सीक्वेंस में अरेंज होते हैं, अर्थात क्रिस्टल समान आकृति व नियमित ज्यामिति वाले होते हैं। इंपॉर्टेंट बात, जैसे सोडियम क्लोराइड NaCl, salt होता है नमक, क्वार्ट्स, हीरा, ग्रेफाइट आदि, ये सब क्रिस्टलीय ठोस की कैटेगरी में आते हैं, जिनका आकार व आयतन निश्चित होगा तो ठोस होंगे ही सही, लेकिन इनकी आकृति व ज्यामिति जो होती है, ज्योमेट्री, वो नियमित होती है, एक रेगुलर सीक्वेंस में होती है। इसमें आ गया NaCl, क्वार्ट्ज, ग्रेफाइट, हीरा। उसके बाद आता है आपका अक्रिस्टलीय ठोस। इनमें उपस्थित अवयव कणों की व्यवस्था का क्रम इर्रेगुलर होता है, अनियमित होता है। क्रिस्टल असमान आकृति के होते हैं, जैसे कांच हो गया, रबड़, प्लास्टिक। इनमें जो कण होते हैं उनकी व्यवस्था का क्रम अनियमित अनियमित होता है तथा असमान आकृति के होते हैं। जैसे इनको कोई, जैसे सपोज मैंने रबड़ है, इलास्टिक प्रॉपर्टी होती है, है ना, आकार कम ज्यादा हो गया, ठीक है, प्लास्टिक है उसको हीट दिया, वो क्या हो गया, पिघल गया। इस वजह से इनकी अनियमितता, कणों की अनियमितता के कारण इनमें जो क्रिस्टल होते हैं वो असमान आकृति के होते हैं, इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, अक्रिस्टलीय ठोस। अक्रिस्टलीय ठोसों को आभासी ठोस अथवा गतिशीतित द्रव भी कहा जाता है। सुपर कूल्ड लिक्विड किसे कहते हैं हम, कई बार ये हिंदी में देखकर पूछ लिया जाता है, सुपर कूल्ड लिक्विड क्या होते हैं, अक्रिस्टलीय ठोस, जिन्हें स्यूडो सॉलिड आभासी ठोस भी कहा जाता है। ठीक है, जो रखते हैं ठोस की प्रॉपर्टी है, लेकिन एक्चुअल में वो ठोस नहीं होते, उनमें समान आकृति व आ, आ, उनका ज्यामिति जो होती है वो नियमित नहीं होती है। आगे बढ़ते हैं, फिर आती है आपकी नेक्स्ट अवस्था, द्रव अवस्था, लिक्विड फेज। द्रव अवस्था में क्या होता है? द्रव्य की वह अवस्था जिसमें पदार्थ का आयतन तो निश्चित होता है लेकिन उसका आकार निश्चित नहीं होता। आयतन तो फिक्स है लेकिन उसका आकार फिक्स नहीं होता है, अर्थात इसे जिस पात्र में भी डाला जाता है उसी का आकार ग्रहण कर लेता है। जैसे उदाहरण जल, अल्कोहल। जैसे जल है, पानी है, पानी को हमने बोतल में फिल किया उसका आकार ले लेगा वो, है ना। पानी को हमने किसी पतीली में रखा उसका आकार ले लेगा वो, लेकिन उसका आयतन फिक्स फिक्स होता है, आकार फिक्स नहीं होता है। जैसे जल और अल्कोहल, ये सब में आ जाएगा द्रव अवस्था में। आगे बढ़ते हैं, इसकी क्या गुण है? द्रव अवस्था का आकार निश्चित होता है, आयतन निश्चित नहीं होता। आ, आ, सॉरी आकार अनिश्चित होता है, आयतन निश्चित होता है। किसी भी शेप को ग्रहण कर लेता है, आकार अनिश्चित। ठोस का आकार और आयतन दोनों निश्चित होते हैं। इसका घनत्व ठोस से थोड़ा कम होता है लेकिन गैस से अधिक होता है, ठीक है। ठोस की तुलना में इसके कण थोड़े दूर दूर होते हैं। द्रव में संपीड्यता बहुत कम पाई जाती है। द्रव में अवयव कणों के मध्य अंतराण्विक आकर्षण बल कम पाया जाता है, लेकिन ये गैस से अधिक होता है। ठोस से तो कम लेकिन गैस से ज्यादा होता है अंतराण्विक आकर्षण बल, और ठोसों से कम होता है। द्रव के कणों में विसरण गैस से कम और ठोस अवस्था से अधिक होता है, ठीक है। विसरण की जो गुण होता है वो गैस से तो कम होता है लेकिन ठोसों से ज्यादा होता है, क्योंकि विसरण गैस में ज्यादा होगा क्योंकि उसके कण बहुत ज्यादा दूर दूर होते हैं। द्रव्य अवस्था, द्रव अवस्था कठोर नहीं होती तथा इसमें बहने का गुण पाया जाता है। बहने वाला द्रव या तरल कहते हैं। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। अगली अवस्था आती है आपकी gaseous phase, gas CS phase, gas अवस्था। द्रव्य की वह अवस्था जिसमें ना तो आकार निश्चित हो ना ही आयतन निश्चित हो, ना तो निश्चित आकृति होती है ना ही आयतन निश्चित होता है। ये जिस पात्र में रखे जाते हैं उसका आकार और आयतन ले लेते हैं। जैसे वायु, एयर, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, ना तो इनका आकार निश्चित है ना ही इनका आयतन निश्चित है। जिस भी पात्र में रखेंगे उसी के अकॉर्डिंग ये ढल जाते हैं, उसी का आकार और आयतन ले लेते हैं। जैसे वायु, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, ये आपकी गैस अवस्था होती है। इसमें कण क्या होते हैं, दूर दूर होते हैं। प्रॉपर्टी देख लेते हैं इनका। गैस का आकार व आयतन अनिश्चित होता है। गैसों का घनत्व बहुत कम होता है, इनमें संपीड्यता बहुत अधिक पाई जाती है, अर्थात इसको दबाया जा सकता है, इसका आकार चेंज कर सकते हैं, हो जाता है। गैसों के अवयव कण के मध्य अंतराण्विक आकर्षण बल न के बराबर होता है। क्यों? क्योंकि कारण यह है कि गैसों के कण क्या होते हैं, दूर दूर, बहुत दूर दूर उपस्थित होते हैं।
गैसों के कणों के मध्य विसरण बहुत अधिक होता है। ओके, गैसीय अवस्था में कणों की गति अनियमित और अत्यधिक तीव्र होती है, जिसके कारण ये कण आपस में एक पात्र की दीवारों से भी टकराते हैं। यही कारण है कि गैस पात्र की दीवारों पर दाब डालती है। ठीक है, तो इनमें इंपॉर्टेंट बात जो ध्यान रखना है, इसके आकार व आयतन निश्चित नहीं होता है। जिस भी पात्र में डालते हैं उसका आकार व आयतन ले लेते हैं। कण बहुत दूर दूर होते हैं, अंतराण्विक आकर्षण बल ना के बराबर होता है, नगण्य होता है और विसरण इसके अंदर बहुत अधिक मिलता है। ठीक है, नोट करें इसे। नेक्स्ट, द्रव्य की अवस्थाओं का अंत परिवर्तन। ठीक है, कैसे चेंज होती है ये आपस में वो देखना है। मैटर की द्रव्य की अवस्थाओं का अंत परिवर्तन। द्रव्य की अवस्थाएं अंत परिवर्तित होती हैं। द्रव की अवस्थाओं में परिवर्तन ताप दाब में परिवर्तन किया जा सकता है। इसको टेम्परेचर व प्रेशर देकर परिवर्तन किया जा सकता है। जैसे सबसे पहले हम देखेंगे गलन, पिघलना, मेल्टिंग। गलने की प्रक्रिया अर्थात कैसे ठोस से द्रव अवस्था में परिवर्तन को पिघलना कहते हैं। जैसे कोई मेल्टिंग पॉइंट आपने नाम सुना, गलनांक सुना, तो गलने की जो प्रक्रिया होती है अर्थात ठोस से किसमें चले जाए वो लिक्विड में, द्रव में, तो उस परिवर्तन को हम मेल्टिंग कहते हैं। जैसे ये लिख रहा है आपको, ठोस से द्रव में चले गई, थोड़ा बोल रहा है ठोस से द्रव में, तो पिघलना, मेल्टिंग है ना। ठोस से द्रव में चली गई तो कौन सी स्टेट देखी हमने, पिघलना। उसके बाद अब द्रव से वापस ठोस में आ जाए तो हम इसको क्या बोलते हैं, जमना, है ना। जैसे हमने क्या करा, फ्रिज में रख दिया कोई लिक्विड, वो जम गया। ठीक है, ठोस से गैस में चला जाए डायरेक्ट, द्रव में ना जाके डायरेक्ट गैस में चला जाए तो इसको बोलते हैं ऊर्ध्वपातन, और गैस से ठोस में आ जाए निक्षेपण। उसके बाद आपने देखोगे कि गैस से द्रव में चला जाए तो इसको बोलते हैं संघनन, और द्रव से गैस में आ जाए इसको बोलते हैं हम वाष्पीकरण। तो ये सारी अंतर परिवर्तन होता रहता है द्रव की अवस्थाओं का। अब द्रव की अवस्थाएं कौन कौन सी हैं, ठोस, द्रव और गैस, ये आपस में आपस में अंतर परिवर्तन करती रहती हैं। वो उन अंतर परिवर्तन किस तरह से होता है उस बारे में देख रहे हैं। जब ठोस से द्रव में चला जाए तो उसको बोलते हैं हम गलना या मेल्टिंग। नेक्स्ट देखेंगे। उसके बाद अगला है गलनांक, मेल्टिंग पॉइंट। साधारण वायुमंडलीय दाब पर वह तापमान जिस पर ठोस का पिघलकर द्रव में बदलना, गलन, ठोस किसमें चेंज हो जाए, द्रव में, या पिघलना कहलाता है, तथा इस निश्चित ताप को ठोस का गलनांक कहते हैं। इट मीन्स किसी पर्टिकुलर टेम्परेचर पर ठोस पिघलकर किसमें चेंज हो जाए, द्रव में, और जिस पर या हम बोल सकते हैं और वो एक एटमॉस्फेयर प्रेशर पर हो, वायुमंडलीय दाब पर, एक वह तापमान जिससे ठोस किसमें चेंज हो जाए, द्रव पर, उसे हम बोलते हैं गलनांक। जैसे वे पदार्थ जो पिघलने पर संकुचित होते हैं उन पर दाब बढ़ाने से उनका गलनांक कम हो जाता है। जैसे बर्फ, अब बर्फ है इसको पिघलाना है तो पिघलने पे संकुचित होगा और दाब बढ़ाने से इसका गलनांक क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। ढलवा लोहा, बिस्मित, वे पदार्थ जो पिघलने पर प्रसारित होते हैं उन पर दाब बढ़ाने से उनका गलनांक क्वथनांक बढ़ जाता है, गलनांक बढ़ जाता है। सामान्यतः अशुद्धि मिलाने से गलनांक कम हो जाता है। जैसे जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर पिघलती बर्फ में कुछ नमक, शोरा, शोरा क्या होता है हमने पढ़ा था प्रीवियस क्लासेस में, के एन ओ थ्री आदि मिलाने से बर्फ का गलनांक जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से घटकर माइनस ट्वेंटी टू डिग्री सेंटीग्रेड तक कम हो जाता है। ऐसे मिश्रण को हिम मिश्रण कहते हैं। इसका उपयोग कुल्फी, आइसक्रीम आदि बनाने में किया जाता है। मतलब हमने कोई इंप्योरिटीज मिला दी तो उसका गलनांक क्या हो जाएगा, पदार्थ का कम हो जाएगा। जैसे जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर पिघलती बर्फ में कुछ हमने नमक मिला दिया तो ये क्या काम करता है, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से और कम हो गया टेम्परेचर, उसका गलनांक को क्या कर देगा वो, अशुद्धि मिलाई हमने नमक की, गलनांक और ज्यादा कम हो जाएगा और उस पर हम किसी भी चीज को फ्रिज कर सकते हैं जिसका यूज करते हैं हम आइसक्रीम वगैरह बनाने में। ठीक है, नोट कर लेना इस स्लाइड को, आगे बढ़ते हैं। उसके बाद है जमना, फ्रीजिंग। इस प्रक्रिया द्वारा ठोस द्रव अवस्था में परिवर्तित हो जाता है। इस प्रक्रिया द्वारा क्या होता है, द्रव जो होता है ठोस अवस्था में परिवर्तित हो जाता है। जिसमें हिमांक, फ्रीजिंग पॉइंट क्या होता है, निश्चित ताप पर द्रव का ठोस में बदलना, द्रव से ठोस अवस्था में परिवर्तित हो जाना जमना कहलाता है। और फ्रीजिंग पॉइंट क्या होता है, निश्चित ताप पर द्रव का ठोस में बदलना हिमीकरण कहलाता है तथा इस निश्चित ताप को द्रव का हिमांक या कहते हैं फ्रीजिंग पॉइंट, प्राय गलनांक व हिमांक बराबर होता है। ठीक है, अगला देखेंगे हम वाष्पीकरण, वेपराइजेशन। इस प्रक्रिया में गर्म करने पर द्रव जो होता है तीव्रता से, द्रव किसमें चला जाता है, गैस में। यहां पर तो हम पढ़ रहे हैं द्रव किसमें चला गया, ठोस अवस्था में। यहां पर द्रव किसमें चला गया, गैस अवस्था में। तीव्रता से गैस में परिवर्तित हो जाता है। क्वथनांक से कम तापमान पर द्रव के वाष्प में परिवर्तित होने की इस प्रक्रिया को वाष्पीकरण कहते हैं। अगला देखेंगे कंडेंसेशन, संघनन। इस प्रक्रिया में गैस द्रव अवस्था में परिवर्तित हो जाती है। गैस का वापस द्रव अवस्था में आ जाना क्या कहलाता है बच्चों, संघनन। ठीक है, नोट कर लेना इन स्लाइड्स को, इनकी डेफिनेशंस और इनकी जो पर्टिकुलर टर्म्स है वो क्या उसके अंदर डिटेल है वो आपको ध्यान रखना है। अगला है क्वथनांक, बॉइलिंग पॉइंट। निश्चित ताप पर द्रव का वाष्प या गैस में बदलना। अब द्रव जो है उसका वाष्प या गैस में बदलना निश्चित ताप पर क्या कहलाता है? और इस निश्चित ताप को द्रव का क्वथनांक कहते हैं, उस, उस पर्टिकुलर लिक्विड का क्वथनांक जिस टेम्परेचर पर वो गैस में चेंज हो जाए। दाब बढ़ाने से, प्रेशर अगर मैं दूं तो द्रव का क्वथनांक बढ़ता है, अशुद्धि मिलाने से भी द्रव का क्वथनांक क्या होता है, हो जाता है, बढ़ जाता है। जैसे मान लीजिए, इसको ऐसे समझ सकते हैं आप, हमने एक पतीली में पानी गर्म कर रहे हैं, उसे 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी उबलता है, कुकर में गर्म कर रहे हैं, है ना। अब उसमें कोई अशुद्धि मिला दें तो क्वथनांक क्या हो जाता है उसका और बढ़ जाता है। बढ़ने का मतलब जैसे प्रेशर कुकर के अंदर दाब बहुत उच्च होता है, अतः जल 100 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक ताप पर उबलता है। इस प्रकार प्रेशर कुकर में खाना कम समय में पक जाता है। प्रेशर कुकर के अंदर क्या होता है, बहुत ज्यादा दाब होता है, 100 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक ताप पर वो उबलता है, इससे खाना जल्दी बन जाता है। और ऊंचाई पर वायुमंडलीय दाब सामान्य से कम होता है, अतः दाब कम हो गया, अतः कम ताप पर द्रव का वाष्प, वाष्प दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाता है, अर्थात जल 100 डिग्री सेंटीग्रेड से कम ताप पर ही उबलने लगता है। इस कारण ऊंचाई पर खाना पकने में क्या होता है, टाइम लगता है। हमने जानते हैं ना प्रेशर कुकर में खाना जल्दी बन जाता है, क्यों बन जाता है, क्योंकि 100 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक ताप पर उबलता है, और ऊंचाई पर क्या होता है, 100 डिग्री सेंटीग्रेड से कम ताप पर ही पानी उबलने लग जाता है, इसलिए वहां पर खाना बनाने में हमें थोड़ा सा समय ज्यादा लगता है। नेक्स्ट, अगला देखेंगे ऊर्ध्वपातन क्या होता है भाई, सब्लिमेशन, वह प्रक्रिया जिसमें ठोसों को गर्म करने पर ठोस द्रव अवस्था में परिवर्तित हुए, द्रव में चेंज किए बगैर डायरेक्ट किसमें चेंज हो जाए, ठोस अवस्था गैस में, सीधे गैस ठंडा करने पर सीधा द्रव गैस से वापस किसमें आ जाए, वो ठोस में। इस प्रकार के पदार्थ ऊर्ध्वपातित पदार्थ कहलाते हैं। इसका सबसे इंपॉर्टेंट एग्जांपल है कपूर, फिर आयोडीन, नेफ्थलीन, अमोनियम क्लोराइड, नौसादर जिसे बोलते हैं, एंथ्रासिन, ये सब क्या होते हैं, ऊर्ध्वपातित पदार्थ होते हैं, जिसमें इन्हें गर्म करने पर, ठोसों को गर्म करने पर द्रव अवस्था से, सॉरी ठोस अवस्था से सीधे द्रव में चेंज, गैस में चेंज हो जाए, बिना द्रव अवस्था में चेंज हुए ठोस से डायरेक्ट गैस में चले जाए, और इस प्रकार ये वापस गैस से किसमें आ जाए, ठोस में, इसलिए इन्हें क्या बोलते हैं हम, ऊर्ध्वपातन, सब्लिमेशन, ऊर्ध्वपातित पदार्थ बोलते हैं। जिसमें एग्जांपल आ गया आपका कपूर सबसे इंपॉर्टेंट। ठोस CO2, सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड को उच्च दाब पर संग्रहित किया जाता है। CO2 एक वायुमंडलीय दाब पर ठोस अवस्था से सीधे गैस में परिवर्तित हो जाती है। ये कारण है कि ठोस CO2 को शुष्क बर्फ भी हम कहते हैं। किसमें चेंज हो जाए, ठोस से डायरेक्ट गैस में। ड्राई आइस बोलते हैं इसे। आप लोगों ने देखा होगा, आप शादी वगैरह में जाते हैं ना तो दूल्हा दुल्हन की एंट्री कराते हैं ना, एंट्री कराते हैं तो एक मटकी में वो एक ये ड्राई CO2 डालते हैं आइस क्यूब की फॉर्म में, और फिर क्या करते हैं उसको जलाते हैं, तो क्या होता है वहां पर बहुत ज्यादा फॉग बन जाता है। तो वो किससे बनाते हैं हम, ड्राई CO2, ठोस CO2, शुष्क बर्फ बोलते हैं इसे, है ना, ड्राई आइस बोलते हैं। तो उससे क्या होता है, अच्छा लगता है एंट्री, है ना। चलिए नेक्स्ट आगे देखते हैं।
गुप्त ऊष्मा, लेटेंट हीट क्या होती है भाई, ये देखते हैं। नियत ताप पर पदार्थ की अवस्था परिवर्तन के लिए ऊष्मा की आवश्यकता होती है। नियत ताप पर कोई हमें पदार्थ की अवस्था चेंज करनी है, उसलिए कुछ ऊष्मा की आवश्यकता होती है। इसे ही पदार्थ की गुप्त ऊष्मा कहा जाता है, लेटेंट हीट। वही एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर पदार्थ की हमें अवस्था चेंज करनी है और उसके लिए हमें कुछ ना कुछ ऊष्मा की आवश्यकता होगी और वो ऊष्मा ही गुप्त ऊष्मा कहलाती है। इसे जूल प्रति किलोग्राम या कैलोरी प्रति किलोग्राम में माना मापा जाता है। गलन की गुप्त ऊष्मा क्या होती है भाई? जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर एक ग्राम बर्फ को जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी में बदलने के लिए, भाई बर्फ को किसमें अवस्था परिवर्तन कराना है, ठोस है बर्फ, द्रव में चेंज कराना है, अवस्था परिवर्तन के लिए पानी में बदलने के लिए 80 कैलोरी ऊष्मा की आवश्यकता होती है। अतः एक ग्राम बर्फ को जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर पानी में बदलने के लिए 80 कैलोरी ऊष्मा की आवश्यकता होती है। अतः बर्फ के गलन की गुप्त ऊष्मा का मान 80 कैलोरी प्रति ग्राम हो जाता है। ठीक है, तो ऊष्मा की आवश्यकता होती है पदार्थ की अवस्था चेंज करने के लिए, तो जो ऊष्मा हमें चाहिए उसे हम क्या बोलते हैं, गुप्त ऊष्मा। वाष्पन की गुप्त ऊष्मा क्या होती है, नेक्स्ट देखेंगे। 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर वाष्पन है ना, वाष्प की बात कर रहे हैं तो ठोस जो होगा कोई वेपर में चेंज होगा, इस तरह की हम यहां पर देखेंगे, पानी की बात करेंगे। 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर एक ग्राम पानी को 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर भाप में बदलने के लिए 540 कैलोरी ऊष्मा की आवश्यकता होती है। अतः पानी के वाष्पन की गुप्त ऊष्मा का मान 540 कैलोरी प्रति ग्राम होता है। जैसे पानी है, पानी को हम गर्म कर रहे हैं, उबाल रहे हैं, तो 100 डिग्री सेंटीग्रेड पर वो भाप में बदलने के लिए जितनी ऊष्मा की रिक्वायरमेंट होती है, पचास पांच सौ चालीस कैलोरी ऊष्मा की आवश्यकता होती है। तो जो जिसके लिए चाहिए, जैसे मुझे गलन के लिए चाहिए तो गलन की गुप्त ऊष्मा होगी, पानी को वेपर में चेंज करना है तो वाष्पन की गुप्त ऊष्मा होगी। तो ये मान आपको ध्यान रखना है। उबलते जल की अपेक्षा भाप से जलने पर अधिक कष्ट होता है, यद्यपि दोनों का ताप 100 डिग्री सेंटीग्रेड ही होता है, क्योंकि 100 डिग्री सेंटीग्रेड के जल की अपेक्षा 100 डिग्री सेंटीग्रेड के भाप की गुप्त ऊष्मा का मान अधिक होता है। ठीक है, तो इस टॉपिक के अंदर यही हमें देखना है, ठोस अवस्था, द्रव अवस्था और गैस अवस्था क्या होती है, है ना। फिर आगे हम देखेंगे तत्व क्या है, यौगिक क्या है, मिश्रण, वो सारी डिटेल थ्योरेटिकल पार्ट है, इसको नोट कर लेना स्लाइड को। मिलते हैं अगली क्लास में। All the best, thank you.